एक्टर AnilKapoor और निर्माता बोनी कपूर के पिता सुरिंदर कपूर की बस एक ही तमन्ना उन दिनों होती थी कि काश उनका एक बेटा हिंदी फिल्मों का सुपरस्टार बन जाए। छोटे मोटे रोल करते रहे AnilKapoor ने ये तमगा हासिल किया उन्नीस सौ तिरासी में रिलीज़ हुई फिल्म वो 7 दिन से। फिल्म वो 7 दिन के बनने की कहानी पर ही एक अलग से फिल्म बन सकती है। फिल्म वो 7 दिन बनने के कुछ किस्से बहुत ही दिलचस्प है। एक किस्सा इनमें से जुड़ा है अपने ज़माने के अभिनेता SanjeevKumar से। SanjeevKumar का नाम इस फिल्म के हीरो के लिए भी एक समय सोचा गया था, लेकिन फिल्म वो 7 दिन बनने में अगर किसी एक शख्स का एहसान बोनी कपूर आज भी मानते हैं तो वो कोई और नहीं है, वो है SanjeevKumar। भले ही वो फिल्म के हीरो नहीं थे। हुआ यूं कि के भाग्यराज के फिल्म अंधा सात नाडकल के राइट्स खरीदने बोनी कपूर और AnilKapoor चेन्नई पहुंच गए। उन्होंने एक मोटा-मोटा अंदाज़ा लगा लिया था कि फिल्म के रीमेक राइट्स कितने में मिल सकते हैं, लेकिन मामला ये सोच से कहीं बड़ा हो गया। उन दिनों फ़ोन पर पैसे मंगाने के सुविधाएं तो थी नहीं और इस फिल्म के रीमेक राइट्स खरीदने बम्बई से एक दो निर्माता और भी उस समय चेन्नई पहुंच चुके थे। बोनी को पता चला कि SanjeevKumar चेन्नई में है। बोनी कपूर प्रायोजित हम पांच में भी SanjeevKumar एक बहुत ही बेहतरीन रोल अदा किए थे। SanjeevKumar चेन्नई में मौजूद है, ये खबर मिलते ही बोनी उनके पास मदद मांगने पहुंच गए। SanjeevKumar वहां एक फिल्म की शूटिंग कर रहे थे और उनके प्रोड्यूसर ने उनको उसी दिन भुगतान भी किया था। ये रकम बोनी कपूर के काम आई फिल्म वो 7 दिन की मूल तमिल फिल्म के रीमेक राइट्स खरीदने में। अगला किस्सा हुआ फिल्म की हीरोइन पद्मिनी कोल्हापुरी के साथ। पद्मिनी कोल्हापुरी को बोनी ने Mithun Chakraborty के हीरोइन बनाने के नाम पर इस फिल्म में साइन किया था। तो उनको जैसे ही पता चला कि उन्हें मिथुन की वजह एक नए लड़का जो कि प्रोड्यूसर के भाई है उसका हीरोइन बनाया जा रहा है, तब वो पिनक गई। बोनी को ये खबर मिली तो उन्होंने सिर पकड़ लिया। वो अनिल से बोले, मैं जो कुछ कर सकता था कर लिया, अब इसे तुम ही संभालो।
AnilKapoor की ये बतौर लीड रोल पे पहली फिल्म थी और पद्मिनी कोल्हापुरी थी उन दिनों की बड़ी सुपरस्टार। एक तरफ वो दिलीप कुमार और राज बब्बर की फिल्म मजदूर, राजेश खन्ना की फिल्म सौतन कर रही थी और दूसरी तरफ पद्मिनी को कहा जा रहा था कि वो एक न्यू कमर AnilKapoor की ऑपोजिट में हीरोइन बने। AnilKapoor के साथ काम करने को दूसरी कोई हीरोइन मिल जाती तो AnilKapoor को कभी पद्मिनी कोल्हापुरी की इतनी खुशामद नहीं करनी पड़ती। AnilKapoor खुशामद करने वाले इंसान भी नहीं थे, लेकिन इस फिल्म में AnilKapoor ने पद्मिनी को मनाने के लिए क्या-क्या पापड़ नहीं बेले थे। खैर जो भी हो, आखिरकार पद्मिनी कोल्हापुरी ने AnilKapoor के अनुरोध को सम्मान दिया और वो, वो 7 दिन फिल्म में हीरोइन बनी और उसके बाद आगे चल के दोनों ने कुछ और फिल्में भी किए।